नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में तेरह हजार किशोरों को लगी कोवोवैक्स की पहली डोज। राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस के अवसर पर Jharkhand में 12 से 14 साल के बच्चों के बीच कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए कोवोवैक्स का पहला डोज देने का अभियान शुरू हो गया है। इस दौरान पूरे राज्य में करीब तेरह हजार बच्चों को पहला डोज लगाया है। वहीं राजधानी Ranchi में पहले दिन करीब एक हजार बच्चों को टीका लगाया गया। राज्य में करीब 24 लाख बच्चों को वैक्सीन देने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। इधर पहले दिन कोविन ऐप में रजिस्ट्रेशन नहीं होने से परिजन काफ़ी परेशान दिखे। वहीं मैनुअल रजिस्ट्रेशन कराकर अपने बच्चों को कोवोवैक्स का पहला डोज दिलाए। पहले टीका के 28 दिन बाद दूसरा डोज का टीका दिया जाएगा। मौसम विभाग के अनुसार 17 मई से Jharkhand में मौसम का बदलाव दिखेगा। होलिका दहन के दिन 17 मार्च को जहां मौसम शुष्क रहेगा, वहीं आंशिक रूप से बादल छाने की संभावना मौसम विभाग ने जताया है। इसके अलावा होली के दिन 19 मार्च को भी मौसम का बदलाव दिखेगा। हालांकि तापमान में कोई बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। इसके साथ ही आगामी 21 मार्च तक यह स्थिति बनी रहेगी, यानी होली के दिन 19 मार्च को भी आंशिक बादल छाए रहेंगे। इसके बाद ही मौसम में सुधार दिखेगा। रेलवे के निजीकरण का कोई सवाल ही नहीं, अश्विनी वैष्णव। केंद्र सरकार ने बुधवार को साफ कर दिया है कि वो रेलवे का निजीकरण नहीं करने जा रही है। सरकार ने कहा है कि रेलवे के निजीकरण को लेकर हो रही सारी बातें काल्पनिक है। केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने बुधवार को यह जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि सरकार की दृष्टि में रणनीतिक क्षेत्र के रूप में रेलवे की सामाजिक जवाबदेही है, जिसे वाणिज्यिक व्यवहार्यता पर ध्यान देते हुए पूरा किया जा रहा है। साल 2022-23 के लिए रेल मंत्रालय के नियंत्रणाधीन अनुदान की मांग पर चर्चा का जवाब देते हुए रेल मंत्री ने कहा कि रेलवे का निजीकरण नहीं हो सकता, क्योंकि पटरियां रेलवे की हैं, इंजन रेलवे के हैं, स्टेशन और बिजली के तार रेलवे के हैं। जमशेदपुर के सोनारी एयरपोर्ट पर ट्रेनिंग दे रहा विमान लैंडिंग के वक्त दुर्घटनाग्रस्त। जमशेदपुर स्थित सोनारी एयरपोर्ट पर बुधवार को प्रशिक्षण दे रहा हवाई जहाज लैंडिंग के वक्त क्रैश कर गया। हालांकि इस घटना में किसी तरह की हताहत नहीं हुई है। चार सीटर इस हवाई जहाज में दो लोग सवार थे, दोनों सुरक्षित हैं। दोनों को हल्की चोटें आई है। लैंडिंग के वक्त आगे का चक्का नहीं खुला, जिसके कारण विमान का अगला हिस्सा सीधे जमीन से टकराया। इससे विमान को बेली लैंडिंग करानी पड़ी। Jharkhand हाई कोर्ट के retired justice H C Mishra Delhi में लोकायुक्त बने। Jharkhand हाई कोर्ट के रिटायर्ड जस्टिस एच सी मिश्र को दिल्ली का लोकायुक्त नियुक्त किया गया है। दिल्ली के उपराज्यपाल अनिल बैजल का हस्ताक्षर से अधिसूचना जारी कर दी गई है। अधिसूचना में कहा गया है कि जस्टिस मिश्र को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली का लोकायुक्त नियुक्त किया जाता है। कार्यभार संभालने की तिथि से उनका कार्यकाल पाँच वर्षों तक रहेगा।
जस्टिस श्री मिश्र 23 मार्च 2022 को दिल्ली के लोकायुक्त के पद पर योगदान दे सकते हैं। गुमला एसपी ऑफिस का ग्रामीणों ने किया घेराव। भूमाफिया और गुमला पुलिस के खिलाफ बुधवार को कुम्हरिया पंचायत के ग्रामीणों का गुस्सा फूट पड़ा। सैकड़ों ग्रामीण एसपी कार्यालय पहुंचे और गेट के पास बैठ गए। कुम्हरिया पंचायत की जमीन पर कब्जा करने के मामले में गुमला पुलिस ने आठ ग्रामीणों के खिलाफ नामजद केस दर्ज कर दिया। इससे ग्रामीण गुस्सा में हैं। एसपी कार्यालय के घेराव का नेतृत्व उप मुखिया चंद्रदेव उरांव ने किया। एसपी कार्यालय का घेराव डेढ़ घंटे तक रहा। कुम्हरिया पंचायत के ग्रामीण चौदह टेंपो में सवार होकर एसपी कार्यालय पहुंचे थे। आदिम जनजाति के लोग होली से एक दिन पहले करते हैं शिकार। रंगों के पर्व होली को पहाड़ और जंगलों में निवास करने वाले विलुप्त प्राय आदिम जनजाति अलग अंदाज में मनाते हैं, जिसे जानकर आप आश्चर्यचकित हो जाएंगे। बता दें, ठीक होली के एक दिन पहले आदिम जनजातियों में शिकार जंगल में घूमकर बंदर, खरगोश, सुगर, सियार और भेड़िया का शिकार करने की परंपरा है। यह परंपरा प्राचीन काल से चली आ रही है। समय के साथ सब कुछ बदल रहा है, लेकिन आज भी Jharkhand राज्य में निवास करने वाले आदिम जनजाति इस परंपरा को जीवित रखे हुए हैं। आदिम जनजाति दिन भर जंगल में शिकार करते हैं और शाम को थकावट दूर करने के लिए नाच गान के साथ खान पान करते हैं। सहायक प्रशाखा पदाधिकारी नियुक्ति के लिए 1 अगस्त 2015 से होगी आयु की गणना। Jharkhand सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2021 के तहत सहायक प्रशाखा पदाधिकारी के पद पर नियुक्ति के लिए अधिकतम आयु की गणना 1 अगस्त 2015 से होगी। हालांकि इसका लाभ उन अभ्यर्थियों को ही मिलेगा जो वर्ष 2019 में इस पद पर नियुक्ति के लिए आवेदन कर चुके थे। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने कार्मिक विभाग के निर्देश पर आयु की गणना से संबंधित सूचना बुधवार को जारी कर दी है। बिना सूचना अनुपस्थित रहने वाले Jharkhand सरकार के बीडीओ के खिलाफ पाँच साल बाद कार्यवाही शुरू। कार्मिक विभाग ने लगातार छह महीने तक बिना जानकारी के लापता रहे प्रखंड विकास पदाधिकारी के खिलाफ अब पाँच साल बाद कार्यवाही शुरू करने की स्वीकृति प्रदान कर दी है। मामला तत्कालीन प्रखंड विकास पदाधिकारी जय कुमार राम से संबंधित है। उन पर आरोप है कि वे 6 अक्टूबर 17 से 6 अप्रैल 2018 तक अनधिकृत रूप से अनुपस्थित रहे और इस दौरान मनरेगा एवं प्रधानमंत्री आवास योजना के क्रियान्वयन में गड़बड़ी करने के आरोप भी उन पर लगे हैं। इसके बाद उपायुक्त ने उनके खिलाफ कार्रवाई करते हुए कारण बताओ नोटिस जारी किया था। Jharkhand में कोरोना के 28 नए केस मिले हैं, जबकि 30 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या 201 है। भारत में बाईस सौ छियासठ नए केस मिले हैं, जबकि चार हज़ार चौवन मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीस हज़ार तीन सौ अड़तीस है।
लालू यादव की नई मुसीबत, ईडी ने राजद सुप्रीमो के खिलाफ दर्ज किया केस। चारा घोटाले के सजायाफ्ता राष्ट्रीय जनता दल राजद के सुप्रीमो सह बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद सहित सभी अभियुक्तों पर अब प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग अधिनियम में केस दर्ज कर लिया है। पूरा मामला डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस पॉइंट तीन पाँच करोड़ रुपए की अवैध निकासी से संबंधित है। सीबीआई की विशेष अदालत से गत 21 फरवरी को सजा पा चुके लालू प्रसाद सहित सभी पचहत्तर अभियुक्त व उक्त केस के सभी मृतकों के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग अधिनियम में ईडी ने अनुसंधान शुरू कर दिया है। लातेहार के महुआडांड़ में दसवीं और बारहवीं के स्टूडेंट को मिली विदाई। लातेहार जिला अंतर्गत महुआडांड़ में संत जोसेफ प्लस टू विद्यालय में विदाई समारोह का आयोजन हुआ। इस समारोह में दसवीं और बारहवीं के छात्र छात्राओं को उज्जवल भविष्य के साथ विदाई दी गई। इस मौके पर स्टूडेंट ने स्कूल में बिताए पल को याद करते हुए शिक्षक एवं प्रधानाध्यापक का शुक्रिया अदा किया। आरपीएफ की ट्रेनों में शराब के खिलाफ छापेमारी। आरपीएफ की ट्रेनों में ताबड़तोड़ छापेमारी जारी है। खासकर बिहार आने जाने वाली ट्रेनों में एक एक सामान और संदिग्ध वस्तुओं की गहन जांच की जा रही है। होली हो और जाम न छलके, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, पर अगर आप बिहार जा रहे हैं तो सीमा पार करने से पहले अलर्ट हो जाएं। ट्रेन में शराब के साथ पकड़े गए तो आरपीएफ सौ फीसद आपकी होली खराब कर देगी। स्कूलों को मिड डे मील की हर दिन देनी होगी रिपोर्ट। Jharkhand के प्रारंभिक स्कूलों में मिड डे मील योजना की रिपोर्ट हर दिन देनी होगी। पहली से आठवीं तक के स्कूलों में क्लास वार कितने बच्चे नामांकित हैं, कितने बच्चे की उपस्थिति रही और कितने बच्चों को मध्याह्न भोजन दिया गया, इसकी रिपोर्ट हर स्कूलों को क्लास वार हर दिन भेजनी होगी। एसएमएस के माध्यम से ऑनलाइन ऑटोमेटिक मॉनिटरिंग सिस्टम की रिपोर्ट देनी होगी। इसके लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने सभी जिला शिक्षा अधीक्षकों को निर्देश दे दिया है। नेशनल अचीवमेंट सर्वे 23 से 25 मार्च तक होगा। देश भर में 23 से 25 मार्च तक नेशनल अचीवमेंट सर्वे होगा। तीसरी क्लास के बच्चों का यह survey fundamental literacy and numeracy के तहत किया जाएगा। इसके लिए Jharkhand के दो सौ संतानवे स्कूलों का चयन किया गया है। सर्वे की तैयारी के लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के सचिव राजेश कुमार शर्मा ने सभी आरजेडीई, डीईओ और डीएससी को निर्देश दे दिया है। 17 और 18 मार्च को संबंधित स्कूलों के तीसरी क्लास के बच्चों के लिए स्कूल खोलने और पढ़ाई कराने को कहा गया है। इसके लिए शिक्षकों को क्षतिपूर्ति अवकाश दिया जाएगा। धन्यवाद।